नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Vijay Bahadur आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जो लोग मेरा चैनल पहली बार देख रहे हों और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किए हों तो प्लीज़ चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरे अगले जितने भी वीडियो आएँ उनका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं ओवे ओवेराइटिस या ओवरी में दर्द और सूजन के बारे में। आज मैं बात करूंगा कि ओवराइटिस क्या होता है और इसको ठीक करने के लिए कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसके द्वारा हम ओवराइटिस को ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको पूरी जानकारी लेना है तो वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, ओवराइटिस में ओवरी में प्रदाह के साथ जलन होती है और इसका होने का कारण है पीरियड के समय सर्दी लग जाना या पीरियड बंद हो जाना या चोट लग जाना, इन सब कारणों से ओवराइटिस होता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके मेडिसिन की। तो इसकी पहली मेडिसिन है ब्रायोनिया तीस। यह ओवराइटिस की बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इसमें ऐसा लगता है जैसे ओवरी में जब सांस गहरी सांस लेने से ओवरी में सुई चुभने जैसा दर्द होता है और उस दर्द वाले स्थान को छूने से दर्द और बढ़ जाता है और इसमें दाईं ओवरी में तेज़ दर्द शुरू होकर जांघ तक फैल जाता है। तो ऐसा लक्षण रहने पर ब्रायोनिया देने से बहुत अच्छा लाभ होता है। ब्रायोनिया तीस, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम, तीन बार देना चाहिए। और दोस्तों, अगली मेडिसिन है एपिसमेल तीस। यह भी बहुत अच्छी मेडिसिन है ओवराइटिस के लिए। जब दाईं ओवरी में सूजन और जलन रहे और डंक जै मारने जैसा दर्द हो तो ऐसे लक्षण में एपिस का प्रयोग करना चाहिए। एपिसमेल तीस, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम, तीन बार लेना चाहिए। और दोस्तों, अगली मेडिसिन है आर्सेनिक एल्ब तीस। यदि ओवरी की सूजन और दर्द में गर्म सेंक से या गर्म प्रयोग से आराम मिलता हो और पेशेंट को बहुत प्यास लगती हो लेकिन वह थोड़ी थोड़ी मात्रा में घूंट घूंट करके पानी पीती हो तो ऐसे लक्षण में आर्सेनिक देने से उसकी समस्या ठीक हो जाती है। आर्सेनिक तीस, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम, तीन बार देना चाहिए। और दोस्तों, अगली मेडिसिन है Platina तीस। यदि ओवरी में पस पड़ गया हो और लैकेसिस और हिपर सल्फर देने के बाद भी आराम नहीं मिल रहा हो तो प्लेटिना का प्रयोग करना चाहिए। इससे बहुत ही आश्चर्यजनक लाभ होता है। और इसका एक खास लक्षण है, इसकी पेशेंट अपनी टांगों को अलग अलग करके सोती है और उसको ओवरी में जलन होता है, तो ऐसे लक्षण में प्लेटिना देना चाहिए। प्लेटिना तीस, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम, तीन बार देने से समस्या ठीक हो जाती है।
और दोस्तों अगली मेडिसिन है कोलोसिंथ तीस। जब ब्रायोनिया से कोई लाभ न मिले तब कोलोसिंथ का प्रयोग करना चाहिए। इसमें पेशेंट बहुत दर्द के मारे बहुत बेचैन हो जाती है और आगे की तरफ झुक जाती है और दर्द वाले स्थान को दबा रखने से उसको बहुत आराम मिलता है। तो दोस्तों ऐसे लक्षण में कोलोसिंथ देना चाहिए। कोलोसिंथ तीस, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम, तीन बार देना चाहिए। और दोस्तों अगली मेडिसिन है लैकेसिस तीस। यदि बाईं ओर की ओवरी में दर्द हो, सूजन रहे तो इस मेडिसिन का सेवन करना चाहिए। और इसमें यदि ओवरी में पस पड़ जाए तो लैकेसिस का सेवन करना चाहिए, इससे बहुत आराम मिलता है। लैकेसिस तीस, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम, तीन बार सेवन करना चाहिए। और दोस्तों अगली मेडिसिन है एकोनाइट तीस। यदि सर्दी लग जाने के कारण ओवराइटिस हुआ है या फिर पीरियड बंद होने के कारण उसमें ओवरी में प्रदाह और दर्द उत्पन्न हुआ हो तो इसमें एकोनाइट बहुत अच्छा काम करती है। एकोनाइट तीस, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम, तीन बार देना चाहिए। और दोस्तों अगली मेडिसिन है कोनियम तीस। यदि ओवराइटिस पुराना है और ओवरी में कड़ापन आ गया है लेकिन उसमें पस नहीं पड़ा है तो ऐसे लक्षण में कोनियम देने से बहुत अच्छा लाभ होता है। कोनियम तीस, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम, तीन बार देना चाहिए। और दोस्तों अगली मेडिसिन है थूजा तीस। यदि कोनियम देने से कोई लाभ ना मिले तो उस समय थूजा का प्रयोग करना चाहिए। और इसमें बाईं ओवरी में कड़ापन आ जाता है और तो उस समय थूजा का प्रयोग करने से समस्या ठीक हो जाती है। थूजा तीस, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम, तीन बार देना चाहिए। और दोस्तों अगली मेडिसिन है चाइना तीस। यदि ओवरी में पस पड़ गया है और पस निकल जाने के कारण पेशेंट बहुत कमज़ोर हो गई है तो ऐसे लक्षण में चाइना देने से उसकी कमजोरी दूर हो जाती है। चाइना तीस, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम, तीन बार देना चाहिए। और दोस्तों अगली मेडिसिन है मर्कार तीस। यदि ओवरी में सूजन और दर्द हो और उसमें पस पड़ जाने की आशंका हो तो ऐसे लक्षण में मर्कार का प्रयोग करना चाहिए। इससे ओवरी में पस नहीं होता और वो उसकी सूजन और दर्द ठीक हो जाती है। तो मर्कार तीस, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम, तीन बार देना चाहिए। तो दोस्तों ये वीडियो आपकी जानकारी के लिए है। यदि आपको ओवराइटिस की समस्या है और आपको किसी मेडिसिन की ज़रूरत है, उसको सेवन करने की ज़रूरत है, तो आप अपने नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर से मिलकर उनकी सलाह के अनुसार मेडिसिन का सेवन करें। तो दोस्तों ये रहा मेरा वीडियो। मैं आशा करता हूं कि आपको अच्छा लगा होगा और यदि अच्छा लगा है तो इसे आप अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। तो दोस्तों आगे भी मैं इसी तरह का होम्योपैथिक नॉलेजेबल वीडियो लेकर आता रहूँगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।